डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेसन में आपके लिए लेकर आया हूं मैं वर्ब लिस्ट याद करने की टेक्निक। अक्सर स्टूडेंट्स के कमेंट आते हैं, सर verbs याद नहीं होती, सर verbs के टाइप समझ में नहीं आते, सर कोई सी वर्ब की फॉर्म कुछ और हो जाती, किसी की कुछ और हो जाती है। आज के इस वीडियो लेसन में मैं लाया हूं वर्ब लिस्ट को याद करने की सबसे शानदार जानदार टेक्निक। इस सेशन को देखने के बाद में आपको वर्ब लिस्ट याद करनी नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिक याद हो जाएगी। मैं आपको आज करवाने वाला हूं करीब 400 verbs. और बता दूं भैया, अगर जल्दी है ना आपको तो आप स्किप कर जाओ, मत देखो इस सेशन को, क्योंकि 400 वर्ब याद करवा रहा हूं विद गारंटी, है ना। देखो कैसे याद करनी है। सबसे पहले तो आपको वर्ब के टाइप समझना है। वर्ब आपकी दो प्रकार की होती है भाई, एक होता है रेगुलर वर्ब और दूसरी होती है इरेगुलर वर्ब, है ना। तो verbs दो प्रकार की हो गई, ये Forms के आधार पर होती है भाई, इनकी जो वर्ब की Forms होती है ना उसके आधार पर। वैसे तो finite verb, non finite verb काफी सारे टाइप होते हैं, तो हमें उस पर नहीं जाना, हमें इनके Forms के बेसिस पर दो प्रकार के इसको स्टडी करना। पहली रेगुलर वर्ब, दूसरी इरेगुलर। जिस वर्ब के लास्ट में सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म बनाने पर ईडी लग जाता है वो आपकी रेगुलर वर्ब कहलाती है। जैसे मैंने कहा प्ले, सेकंड फॉर्म क्या बनेगी, प्लेड, तो ये आपका ऐसे चलता है। लेकिन इरेगुलर वर्ब स्टूडेंट वो होती है जिनकी सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म कुछ और ही रहती है, उसमें ईडी नहीं लगता। जैसे देखो sing, sang, sung, speak, spoke, spoken, तो ये जो verbs हैं ये इरेगुलर होती है। तो भाई रेगुलर वर्ब को याद करना काफी ज्यादा इजी है क्योंकि आपको सिंपली उसमें ईडी लगाना है, लेकिन इरेगुलर वर्ब में आपको वर्ब की Forms को चेंज करना है। अब जैसे यहां सिंग लिखा है तो आपने यहां सिंग कर दिया, यहां नो लिखा है तो आपने न्यू कर दिया। अब स्टूडेंट्स के दिमाग में आता है कि सर हमको कैसे पता चलेगा कि कौन सी वर्ब को कैसे चेंज करना है। तो आज मैं वही टेक्निक आपके लिए लाया हूं कि irregular verbs को कैसे याद करना है, इरेगुलर वर्ब को याद करने की क्या टेक्निक है। तो मैं सबसे पहले सारी टेक्निक आपको बताऊंगा, इसके बाद आपको सारी verbs यहां पर दिखाने वाला हूं। साथ ही अगर इन verbs का आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारी जो मोबाइल एप्लीकेशन है पर्सोना english, उसको आप जरूर अपने मोबाइल में इंस्टॉल करें, उसमें सारी की सारी वर्ब लिस्ट आपको फ्री में मिल जाएगी। चलिए देखिए यहां पर ये इरेगुलर वर्ब टाइप वन, सबसे पहले पहला टाइप मैं आपको बता रहा हूं, जिसमें पहली वर्ब है सिंग। सिंग की सेकंड फॉर्म होती है सैंग और थर्ड फॉर्म होती है संग। मतलब यहां पर आई है, यहां पर ए लगाना है, यहां पर यू लगाना है। ऐसे रिंग होगा, सेकंड फॉर्म होगी रैंग, थर्ड फॉर्म होगी आर यू एन जी रंग। ऐसे ही होगा बिगिन, सेकंड फॉर्म होगी बिगिन, जहां आई लिखा है वहां ए लगाना और थर्ड फॉर्म होगी आपका बिगन। इसी तरीके से सारी के सारी verbs की फॉर्म को आपको चेंज करना है। Drink, drink, drunk, shrink, shrank, shrunk, sink डूबना जिसको कहते हैं, श्रिंक सिकुड़ना होता है। ये वर्ब की मीनिंग तो आई थिंक आप सबको पता ही होंगे, नहीं पता होंगे तो मैं आपको बता ही रहा हूं अभी। ड्रिंक पीना होता है, श्रिंक सिकुड़ना होता है, है ना, श्रिंक, श्रिंक, श्रंक, राइट। इसके बाद है sing, sink, sink, sank, sunk. और ये जो क्लिंग और फ्लिंग है भाई, ये थोड़ा सा ध्यान देने वाली वर्ब है।
क्लिंग की सेकंड फॉर्म जो होती है वो यू लग जाता है और थर्ड में भी डायरेक्ट आपको यू लगाना होता है। अब आप कहोगे सर इसमें ए क्यों नहीं लगाया है, तो ये थोड़ा सा एक्सेप्शन है, ये दो वर्ब की फॉर्म याद रखना, क्लिंग और आपकी फ्लिंग। इसी तरीके से स्प्रिंग, स्प्रिंग का मतलब होता है उछलना, तो स्प्रिंग, स्प्रैंग, स्प्रंग। ऐसे ही स्ट्रिंग, स्ट्रिंग का मतलब होता है पिरोना। पिरोना समझते हैं आप, जैसे माला, अ, मोतियों को आप, अ, धागे में पिरोते हैं, है ना, तो वो स्ट्रिंग कहलाता है। उसकी सेकंड फॉर्म भी स्ट्रैंग और थर्ड फॉर्म स्ट्रंग होती है। स्विम, स्वैम, स्वम, स्विम मतलब क्या होता है तैरना, और स्विंग मतलब होता है झूलना। ये दो वर्ब भी ऐसी चलती है। स्टिंग का मतलब होता है डंक मारना, तो स्टिंग की सेकंड फॉर्म भी कुछ इसी तरीके से होती है, स्टिंग और इसकी थर्ड फॉर्म और सेकंड फॉर्म स्टंग होती है। स्टिंग का मतलब होता है डंक मारना, जो बिच्छू डंक मारता है ना उसको कहते हैं स्टिंग। और एक होता है रिंग, रिंग मतलब होता है निचोड़ना। अब रिंग की जो सेकंड फॉर्म होती है वो भी इसी की तरह ही होती है, यहां पर भी इसमें यू लगता है। तो जिस जिसमें यू लग रहा है ना सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म में, वो है क्लिंग, स्टिंग और रिंग। बाकी सारी की सारी वर्ब की फॉर्म में याद रखना है, यहां आई लगाना है, यहां ए लगाना है, यहां यू लगाना है। तो ये सारी की सारी पूरी की पूरी करीब 10-12 verbs है, इनको दिमाग में फिट कर लो। एक बार फिर से बताता हूं वो वर्ब कौन कौन सी है आपकी। Sing, uh, sing, ring, begin, drink, shrink, sink. Shrink और सिंक दोनों में डिफरेंस है। सिंक का मतलब डूबना होता है, जहाज का डूबना, स्पेशली नाव का डूबना। आदमी डूबेगा तो उसके लिए वर्ड कौन सा आपका ड्रॉन, याद रखिएगा D R O W N, है ना। इसके बाद है क्लिंग और फिर है आपका F L I N G fling. Fling का मतलब होता है फेंकना, क्लिंग का मतलब होता है लिपटना, चिपटना, दैट इज. स्प्रिंग का मतलब होता है उछलना, है ना, और स्ट्रिंग का मतलब होता है पिरोना, स्विम का मतलब तैरना, स्विंग का मतलब होता है झूले झूलना, स्टिंग का मतलब होता है डंक मारना और रिंग का मतलब होता है निचोड़ना। तो ये सारी की सारी verbs आई होप अभी के अभी आपके दिमाग में क्लिक हो गई होगी। अगर हो गई है तो जल्दी से कमेंट करके लिखो सर आ गई समझ में। अब बात करते हैं सेकंड टाइप की। देखो ऐसे करीब 8 से 10 टाइप बता रहा हूं मैं आपको, सारे टाइप आपको याद रखने हैं, दिमाग में क्लिक करके रखने हैं, कभी भूलना नहीं है। देखो थिंक की बात करूं तो ये सभी एक जैसे चलते हैं, think, thought, thought, okay, fight, fought, fought, F O U G S T fight, bring, brought, brought, buy, bought, bought, teach, taught, taught और सीक, सॉट, सॉट। अब आप कमेंट करके बताओ कि ऐसी कौन सी वर्ब और है जो इसमें छुटी है, जो इस तरीके से वर्क करती है, ताकि हमारे ऑडियंस को वो भी पता चल जाए, आपके कमेंट को रीड करके उनको कुछ आइडियाज मिल जाए। तो ये सारी वर्ब, थिंक है सोचना, फाइट है लड़ना, ब्रिंग है लाना, बाय है खरीदना, टीच है पढ़ाना, सीक है खोजना या ढूंढना, ठीक है, सीक का मतलब खोजना या ढूंढना होता है, इसके लिए बनता है सॉर्ट। इसके बाद नेक्स्ट तीसरा टाइप है आपके लिए, वो है ब्लो। ब्लो की सेकंड फॉर्म होती है ब्लू एंड थर्ड होती है ब्लोन, ठीक है। हवा का बहना, हवा का चलने के लिए होता है। नो जानना होता है, इसकी सेकंड फॉर्म होती है न्यू, थर्ड फॉर्म होती है नोन। यस, ग्रो मीन्स होता है उगना, ग्रू की सेकंड फॉर्म ग्रू और थर्ड फॉर्म होती है ग्रोन। फ्लाई की सेकंड फॉर्म होती है फ्लू, थर्ड फॉर्म होती है फ्लोन। थ्रो की सेकंड फॉर्म होती है थ्रू, थर्ड फॉर्म होती है थ्रोन। अभी के अभी याद हो जाना चाहिए, फटाफट यूं याद करना एकदम चुटकियों में। स्ले मतलब होता है किसी को जान से मार देना, स्ले, स्ल्यू, स्लैन, है ना, अच्छी बात याद रखना। ओवरग्रो, अब देखो जैसे ग्रो का बनाया है वैसे आप ओवरग्रो का बनाओ, ओवरग्रो, Over grew, and the last one is just going to be overgrown, G R O W N. ये आपका इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। तो ये verbs की फॉर्म को प्रिपेयर करो। अच्छा, आप कमेंट करके लिखो सर ऐसी कौन सी वर्ब है जो इस लिस्ट में और आ सकती थी, ऐड करो भाई, है ना। जो जो मुझे लग रही थी मैंने इसमें ऐड कर दी, आप अपने हिसाब से ऐड करो। इसके बाद देखो फोर्थ कैटेगरी में आपको एक वर्ब मिली है स्मेल। स्मेल सूंघना, इसकी सेकंड फॉर्म स्मेल्ट होती है। ड्रीम, इसकी सेकंड फॉर्म होती है ड्रीम्ड, और लर्न, इसकी सेकंड फॉर्म होती है लर्नड। भाई ये तीन ऐसी वर्ब है जिनमें लास्ट में टी लगाते हैं आप लोग, है ना। और ऐसा नहीं है, लर्न की एक और फॉर्म बनती है लर्नेड, इसमें ईडी भी लगाते हैं, ईडी और टी दोनों लगता है लास्ट में, याद रखना, ठीक है। तो मैंने दोनों लिख दिया, आपको जो उचित लगे सही लगे आप दोनों यूज करें बेझिझक, ये भी सही है और ये भी सही है। चलिए इसके बाद फिफ्थ कैटेगरी में हमने लिया है स्पीक। स्पीक की सेकंड फॉर्म होती है स्पोक और थर्ड होती है आपकी स्पोकन। इसके बाद है राइड, राइड का मतलब होता है सवारी करना, इसकी सेकंड फॉर्म है रॉड और थर्ड फॉर्म है रिडन, राइड रोड रिडन, ये देखो थोड़ा मिलता जुलता है। ड्राइव इसकी सेकंड फॉर्म है ड्रोव, थर्ड फॉर्म है ड्रिवन, ठीक है। इसके बाद है राइज, इसकी सेकंड फॉर्म है रोज और थर्ड फॉर्म है राइजन। गेव जिस, ए, गिव जिसकी सेकंड फॉर्म है गेव, यहां देखो ए लग रहा है, याद रखना, इन सब में ओ लग रहा है, इसमें ए लग रहा है, थर्ड फॉर्म है गिवन। इसके बाद है राइट, इसकी सेकंड फॉर्म है रॉट और थर्ड फॉर्म है रिटर्न। तो कुछ इस तरीके से सारी की सारी verbs को इस टेक्निक के साथ आपको याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट आपके लिए हमने लेकर आए हैं सिक्स्थ कैटेगरी, जिसमें फाइंड, फाइंड ने पाना, फाइंड की सेकंड फॉर्म क्या होती है फाउंड। ग्राइंड ने होता है पीसना, ग्राइंड की सेकंड फॉर्म क्या होती है ground, G R O U N D. Ground ने मैदान भी होता है, है ना। ऐसी वाइंड, वाइंड की सेकंड फॉर्म होती है वाउंड। वाइंड स्पेशली वैसे तो विंड हवा को कहते हैं हम लोग, लेकिन वाइंड का मतलब होता है जैसे आप, अ, कोई कुछ खिलौनों में चाबी भरते हो ना, लाइक, अ, पहले भी ऐसे कुछ, अ, रिस्ट वॉच हुआ करती थी जिनमें चाबी हमको भरनी पड़ती थी, उसको विंड कहा जाता है। ये वर्ब आजकल यूज नहीं होती। फील की सेकंड फॉर्म होती है फेल्ट, कीप की सेकंड फॉर्म होती है कैप्ट, स्वीप की सेकंड फॉर्म होती है स्वैप्ट, अ, स्लीप की सेकंड फॉर्म होती है स्लैप्ड और नील की सेकंड फॉर्म होती है नेल्ट, ठीक है। तो ये सारी की सारी verbs भाई इनकी थर्ड फॉर्म भी यही बनाएंगे आप लोग, ठीक है। ऐसा नहीं कि इनकी थर्ड फॉर्म चेंज कर देंगे, थर्ड भी यही होगी। तो फील, फेल्ट, फेल्ट, फील महसूस करना, कीप रखना, स्वीप झाड़ू लगाना, स्लीप सोना, नील क्या होता है घुटने टेकना। चलिए आगे देखते हैं। स्पेंड का मतलब होता है खर्च करना। भाई स्पेंड में आपको क्या करना है, लास्ट में टी लगाना है, जहां डी लगाना है वहां टी लगा देना, है ना। ऐसे सेंड में लास्ट में आपको क्या कर देना, सेंट कर देना, ये है ना। ऐसे बिल्ड में लास्ट में क्या, क्या कर देना, बिल्ड। अब आप कमेंट करके बताओ इसमें एक वर्ब छूटी है, बताओ कौन सी छूटी है, है ना। इसके बाद एक और ऐसी वर्ब आती है जिसके लास्ट में आपको टी लगाना पड़ता है। मैं उम्मीद करता हूं कोई स्टूडेंट कमेंट करेगा और उसके कमेंट को मैं बिल्कुल लाइक करूंगा। हाँ, नाइन्थ कैटेगरी में हमने वो वर्ब ली है जिनकी second form third form change ही नहीं होती। जैसे देखो कट, कट की सेकंड फॉर्म कट, cost, hit. आपको बताना चाहूंगा ये सारी की सारी वर्ब की वही फॉर्म रहती है, इसमें कोई चेंजेस नहीं होता है, याद रखिएगा। Cut cut cut, cost cost cost, hit hit hit, hurt hurt hurt, keep, put put put, shut shut shut, let let let. और इनमें आपको किसी भी प्रकार का कोई changes second form third form में नहीं करना है। इसकी फर्स्ट फॉर्म भी वही होगी, सेकंड फॉर्म भी वही होगी और थर्ड फॉर्म भी वही होगी। डियर स्टूडेंट्स, तो ये थी आपकी निंजा टेक्निक आपकी वर्ब को याद करने की। अब मैं आपको verbs list पर लेकर चल रहा हूं और वहां से आपको सारी की सारी वर्ब याद करवाऊंगा। आप सारे के सारे स्टूडेंट्स को ये सारी वर्ब याद करनी है, प्रिपेयर्ड करनी है और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, you have to use all these words in your spoken English, क्योंकि आप लोग सब अच्छे से जानते हैं कि अभी जो वर्ब हमारे सामने दी है, देखो यहां पर आपको काफी सारी वर्ब मैंने आपको बताई है, तो रेगुलर वर्ब तो बहुत आसानी से याद हो जाती है। जैसे मैंने कहा भाई कंसिडर, मानना, तो कंसिडर आपकी वर्ब होगी, कंसिडर में आप क्या लगा दोगे, ईडी लगा दोगे, कंसिडर्ड हो जाएगा। लेकिन सबसे ज्यादा प्रॉब्लम स्टूडेंट्स को जो आती है वो इरेगुलर वर्ब में आती है। और आप सबको मैं बताना चाहूंगा कि स्पोकन English में ज्यादातर वर्ब जो होती है वो इरेगुलर होती है। आप देख लीजिए जब भी आप किसी से बातचीत करते हैं, कॉन्वर्सेशन करते हैं, तो उसमें ज्यादातर verbs आपको इरेगुलर देखने को मिलेंगी, क्योंकि बोलचाल की भाषा में जो ज्यादातर वर्ब यूज होती है वो आपकी इरेगुलर वर्ब होती है, इसलिए स्टूडेंट्स को काफी ज्यादा थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है। चलिए अभी हम लोग verbs list पर फोकस करते हैं। सो स्टूडेंट्स, यहां पर आप बोर्ड पर देख सकते हैं पर्सोना इरेगुलर वर्ब पार्ट 1। तो हमने शुरू में सारी की सारी इरेगुलर वर्ब को रखा है। इन irregular verb को प्रिपेयर करने के बाद में जब आप इरेगुलर वर्ब को प्रिपेयर कर लेते हैं तो यहां से आपकी स्टार्ट होती है रेगुलर वर्ब। ये सारी इरेगुलर वर्ब है। ये देखो persona regular verb part 2। अब रेगुलर वर्ब में आप देखो ना क्या कर रहे हो, रेगुलर वर्ब है जैसे एक्ट, तो सेकंड फॉर्म में क्या लगाया आपने, ईडी लगा के एक्टेड लिख दिया है ना। लेकिन इधर जो है आपको ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है, इधर आपको ये सारी verbs याद करनी पड़ेगी, सारी वर्ब प्रिपेयर्ड करनी पड़ेगी। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग है ना इनको सबसे पहले तो एक बार थॉरली रीड करें। इसको रीड करने के बाद में आप इनकी फॉर्म्स को समझे। पहली form, second form past form, third form past participle जिसे हम वर्ब की थर्ड फॉर्म भी कहते हैं, एक है प्रेजेंट पार्टिसिपल या जीरंड फॉर्म जिसमें आईएनजी आप लोग लगाते हैं, और एक होती है एस और ईएस फॉर्म। तो हमने टोटल इसकी 5 फॉर्म्स बनाई, जिसमें मेन फॉर्म आपकी 3 होती है, फर्स्ट फॉर्म, पास्ट फॉर्म और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म, और चौथी जो फॉर्म होती है फोर्थ वाली, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल या फिर जीरंड फॉर्म होती है जिसमें हम आईएनजी लगाते हैं। ठीक है, तो हमने पूरी पांचों फॉर्म आपके सामने यहां पर लिख दी है। अब आपको क्या करना है, इनको एक बार थॉरली रीड करना है। अराइज मतलब होता उठना, अबाइड मतलब होता रहना, है ना, अबाइड बाय मतलब होता प्रोमिसेस पर टिके रहना, अडिग रहना, इस तरीके से। तो इसकी second form abode, third form abode ये आ रहा है, अवेक, अवोक, अवेकन। इसी तरीके से बी वॉज वेयर बीन होता है, बियर बोर बॉर्न होता है, बिकम बिकेम बिकम होता है, बिल्ड बिल्ट होता है। ये देखो बिल्ड मतलब बनाना, इसमें टी लग जाता है। बाय बॉट बोट होता है, अभी देखा हमने ब्रिंग ब्रॉट ब्रॉट, अभी देखा हमने ब्लीड खून का बहना, इसकी सेकंड फॉर्म होती है ब्लैड, है ना। तो ब्लीड ब्लेड ब्लेड। आप चाहे तो एक नया कॉन्सेप्ट यहां पर क्रिएट कर सकते हैं ब्लीड को देखकर। एक वर्ब होती है फीड, उसकी सेकंड फॉर्म जानना चाहते हैं क्या होती है? एफ ई डी फेड, तो feed fed fed, bleed bled bled. तो आप एक ई को क्या कर रहे हो, कम कर रहे हो, तो एक नया कॉन्सेप्ट आप इस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। अच्छा, बैंड, यही वो वर्ब है जो मैंने आपसे बोला था कि एक और वर्ब होती है जिसके लास्ट में टी लगता है, वो है आपकी बैंड। बैंड की सेकंड फॉर्म होती है बैंट। आप देख सकते हैं अभी हमने कौन कौन सी वर्ब देखी थी, बिल्ड, देखो बिल्ड हो गई, बैंड हो गई, सैंड हो गई, है ना, ये सारी वर्ब के लास्ट में स्पैंड हो गई, ये सारी वर्ब के लास्ट में डी लगा रहता है, डी को हटाकर आपको टी लगाना होता है, ये थोड़ा ध्यान देंगे। ये देखो बर्न भी ऐसी वर्ब है, बर्न में भी आपको टी लगाना होता है। जैसे अभी कुछ वर्ब मैंने आपको बताई थी, एक बताई थी लर्न, तो लर्न में लर्न हो रहा था, बर्न में बर्न हो रहा है। ऐसे ही मैंने आपको ड्रीम बताया था, तो ड्रीम में भी आपने टी लगाया था, ड्रीम्ड हो रहा था, है ना। तो ये सारी की सारी वर्ब वैसे ही आपकी प्रिपेयर्ड हो रही है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका बीट। बीट मतलब क्या होता है, पीटना, मारना, पीटना, है ना। तो बीट की सेकंड फॉर्म बीट ही होती है, और कुछ केसेस में, कुछ बुक्स में आपको बैट भी देखने को मिलेगा, तो वो भी आप इसको देख सकते हैं। चलो आगे हम लेकर मैं आपको चल रहा हूं, बिहोल्ड, बिहेल्ड, बिहेल्ड, है ना। इसके बाद है begin, began, begun, bid, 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 तीनों फॉर्म एक जैसी होती है। बीट, बैट, बिटन, ये आपको वही दिया, बिड बोली लगाना होता है, ब्लो हवा का बहना होता है, ब्रीड, ब्रेड और ब्रेड, ये इसी तरीके से पहले जो अभी हमने देखा था, चूज, चूज, चूजन होता है, क्लिंग चिपटना लिपटना आपको बताया था, cling clung clung, chide chide, chide chid chidden, या यहाँ पर चिड भी होती है थर्ड फॉर्म, कम केम कम होता है, डिग खोदना, डिग डग डग, ये देखो तीनों फॉर्म यहाँ पर डग, यहाँ पर डग। डू डिड डन होता है, ड्राइव ड्रोव ड्राइवन होता है, ड्रीम ड्रीम ड्रीम्ड होता है। तो overall what I am saying you that you guys have to read it once, एक बार तो सारी की सारी verbs को आपको थॉरोली रीड करना होगा, और जब आप एक दो बार इनको पढ़ लेंगे and when you use them in your spoken English you will find that कि सारी चीजें बहुत आसान है। अच्छा, कुछ वर्ब थोड़ी सी टिपिकल भी होती है, जैसे हैंग, मैं आपको सबको बताना चाहूंगा, ये थोड़ा सा आप लोग समझेंगे। जब बात हैंग की होती है ना, तो हैंग को आपको ऐसे समझना है, हैंग आपकी रेगुलर वर्ब भी है, इरेगुलर वर्ब भी है। हैंग जो है आपकी रेगुलर वर्ब भी है और हैंग आपकी इरेगुलर वर्ब भी है। जैसे मान लीजिए हैंग, हैंग की सेकंड फॉर्म आपको दी गई है हंग और थर्ड दी, दी गई है हंग। तो ये जो है हैंग हंग हंग अगर आपको दिया गया है तो इसका मतलब होता है किसी चीज को टांगना। क्या होता है? टांगना या लटकाना। लेकिन अगर किसी को फांसी दे देते हैं तो उसके सेंस में इसकी सेकंड फॉर्म फिर बनती है हंग्ड, हैंग्ड, सॉरी ईडी लगता है, ये थोड़ा सा ध्यान देंगे आप। हैंग हंग हंग होता है, लेकिन जब आप किसी को फांसी दे रहे हो तो फिर उस केस में आपको लिखना होता है हैंग्ड। जैसे मैंने कहा उसे कल फांसी दे दी गई, तो इसका सेंटेंस बनेगा English में he was hanged yesterday, he was hanged yesterday. इस तरीके से आपका हैंग्ड जो है यूज होता है। तो मैं चाहता हूं कि ऐसी वर्ब जो है इनको भी आप लोग एक बार थोड़ा सा ट्रिकी तरीके से जो है जो दी गई रहती है इनको भी एक बार आप पढ़ ले, ताकि आपको सारे कॉन्सेप्ट्स आपके क्लिक हो, क्लियर हो जाएं। और मुझे लगता है कि वो आपको याद करना कोई टफ जॉब है, you know they are very easy. जैसे आपको याद हो तो स्ले को अभी हमने देखा था, स्ले स्ल्यू स्लैन, बिल्कुल एक बार पढ़ोगे वैसे याद हो जाएगा आपको, there is no difficulties, right. तो इस तरीके से आपको इन verbs को प्रिपेयर करना है। इसके बाद आप लोगों को यहां से दिया गया है पर्सोना रेगुलर वर्ब। अब रेगुलर वर्ब तो यार बहुत आसान होती है, है ना, आपको कुछ नहीं, जैसे एड मतलब जोड़ना होता तो एड की सेकंड फॉर्म क्या हो जाती है, एडेड, ईडी लगा दो। एब्यूज किसी को अपशब्द कहना तो एब्यूज में ऑलरेडी ई तो लगा ही है, लास्ट में डी लगा दो, एब्यूज्ड हो गया। ऐसे एडमायर लास्ट में आप देखो, एडमायर का मतलब क्या होता है, किसी की तारीफ करना, प्रशंसा करना। अब तारीफ करना, प्रशंसा करने के लिए और भी काफी सारे वर्ड है, जैसे एक वर्ड है praise, P R A I S E, वो भी इसमें हमने दिया है। एक वर्ड है अप्रिशिएट, ठीक है ना, तो सब में देखो लास्ट में ई लगा है, एडमायर में भी, प्रेज में भी और अप्रिशिएट में भी। तो कुछ नहीं करना है, सब में लास्ट में डी लगा देना है, अप्रिशिएटेड, प्रेज्ड एंड एडमायर्ड, ठीक है, ये इनकी सबकी सेकंड फॉर्म हो जाएगी। अब मुझे आप लोग कमेंट करके फटाफट बताओ कि क्या सच में आपको ये टेक्निक समझ में आई, और अगर आ गई तो आज से और अभी से इसी टेक्निक के साथ में सारे के सारे वर्ब को याद करना शुरू करो and see the magic very soon. You are going to learn all these verbs and you are going to use all these verbs in your spoken English. And trust me, I am here to make your English more strong guys, so don't worry. अगर आप हैं परसोना इंस्टीट्यूट के चैनल यूट्यूब पर तो आपको नहीं आने वाली किसी प्रकार की प्रॉब्लम, क्योंकि मैं हूं आपके साथ हर एंगल से आपकी मदद करने के लिए। तो स्टूडेंट मिलूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छे कंटेंट के साथ में। Till then, tata bye, have a good day.